बहु मुल्य संबोधन से हमें अनुग्रहित करें। मानन ये प्रधान मंत्री महोदै। मन पर उपस्तित, सभी महानुभाव, देवियों और सर्जनों। आज हम सब के प्रेणा सोत, पुझ्य बापु और लाल बाहदुर सास्री जी की जन्मगेंती है। कल एक अक्तूबर को राजस्तान सहीत पुरे देश ने स्वच्छता को लेकर एक बहुत बड़ा कारकम किया। मैं स्वच्छता अभियान को जनांदोलन बना देने के लिए सभी देश वास्यों का आभार व्यक्त खरता हूं। साथियों पुज्य बापु स्वच्छता स्वावलंबन और सर्वस्परसी विकास के बहुत आग्रही थे। बीते नव वर्षों में बापु के इनी मुल्यों को देश ने बहुत अधिक विस्तार दिया। आज चितोड़ घड में 7200 करोड रुपिय के जिन प्रोजेश का सुभारंभ हुआ है उसमें भी इसका प्रतिविम्ब है। साथियों, गैस बेज एकोनमी का आधार मजबूत करने के लिए देश में गैस पाइपलाइन नेटवर्क बिछाने का अभुत पुर्व अभियान चल रहा है। मैसाना से भटिंडा तक की गैस पाइपलाइन बिछाई जा रही है। इस पाइपलाइन से पाली हनवानगड सेक्शन का आज लोकारपन किया गया है। इससे राजस्तान में इंडस्त्री का विस्तार होगा, हजारों नए रोजगार बनेंगे। इससे बहनों के कीचन में पाइप से सस्ती गैस पहुचाने का हमारा अभियान भी तेज होगा। साथियों, आज यहां रेलवे और सडक से जुड़े महत्वपन प्रदेश का लोकारपन भी हुआ है। इन सारी सुविधाओं से मेवार की जनता का जीवन आसान होगा। यहां रोजगार के नए आउसर बनेंगे, ट्रीपल आईटी का नया केंपस बनने से, एजुकेशन हब के रुप में कोटा की पहचान और ससकत होगी। सात्यों, राजस्तान वो प्रदेश है जिसके पास अतीत की विरासत भी है, वर्तमान का सामर्थ भी है और बविश्य की संभावनाएं भी है। राजस्तान की ये त्री शक्ती देश का सामर्थ भी बढ़ाती है। अब यहां नाथ द्वारा टूरिस इंटरप्रेशन एवं कल्टरल सेंटर का लोकारपन हुआ है। ये जैपूर में गोविन देव जी मंदीर, सीकर में खाटू शाम मंदीर और राज समंध में नाथ द्वारा के परियतन सरकीट का हिस्सा है। इससे राजस्तान का गवरों भी बढ़ेगा और परियतन उद्योग को भी बहुत लाब होगा। साथियों, चित्तोडगर के पाथ भगवान कर्ष्ट को समर्पित, सावलिया सेट मंदीर भी हम सभी की आस्ता का केंद्र है। हर साल यहां लाखों स्रधालों सावलिया सेट जी के दर्शन के लिए आते हैं। व्यापारियों के बीच भी इस मंदीर का विशेद महत्व है। भारत सरकार ने स्वदेश दर्शन योजना के तहट सावलिया जी के मंदीर में आधुनिक सुविधाओं को जोडने का काम किया है। करोरो रुपिय खट करके यहां बाटर लेजर शो, टूरिस्ट फैसिलिटी सेंटर, एमपी थीएटर, कैफेटेरिया जैसी अनेज सुविधाएं बनाई गई है। मुझे विश्वास है कि इससे सावलिया सेट के भक्तों के सहुलियत और बड़ेगी। साथियों, राजस्तान का विकास भारत सरकार के लिए बहुत बड़ी प्रास्मिक्ता है। हमने राजस्तान में एक्सप्रेस वे हाईवे और रेलवे जैसे आदुनी इंफ्रास्रेक्टर पर बहुत फोकस किया। दिल्ली बुंबई एक्ष्प्रेश वे हो या अम्रिच सर जामलगर एक्ष्प्रेश वे ये राजस्तान में लोजिस्टिक से जुड़े सेक्टर को नई शक्ति देने वाले हैं अभी कुछ दिन पहले ही उदाइपूर जयपूर वंदे भारत ट्रेन भी शुरू हुई है राजस्तान भारत माला परियोजणा के सब्से बड़े राभारतियों समय भी एक महत्वप्र राज्य है साथियों राजस्तान का इतिहास हमें सिखाता है कि हमें वीरता वईभव और विकास को एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए आज का भारत भी इसी संकल्प को लेकर के आगे बढ़ रहा है हम सब के प्रयास से विख्सित भारत के निर्मान में जूटे है जो खेत्र जो वर्ग अतीत में वंचित रहे गए पिछडे रहे गए आज उनका विकास देश की प्रास्थिक्ता है इसलिए बिते पाँच वर्षों से देश में आकांखी जीला प्रोग्राम सफलता के साथ चल रहा है मेवार के राज़स्तान के भी अनेक जीलों का इस अभियान के तहट विकास किया जा रहा है अब तो केंदर सरकार इस कारकम को एक कदम आगे लेकर तली गई है अब हम आकांखी ब्लॉक्स की पहचान कर उनके तेज विकास पर फोकस कर रहे हैं आने वाले समय में इस अभियान के तहट राज़स्तान के भी अनेक ब्लॉक्स का विकास किया जाएगा बंचीतों को वरियता इस संक्रपो लेकर के केंदर सरकार ने वाइबरेंट विलेज प्रोग्रेम भी शुरू किया है जिन सीमावरती गाओं को इतने सानों तक हमने आखरी गाओं माना जाता है अब हम उन्हें पहला गाओं मानकर विकास कर रहे हैं इसका बहुत अधिगलाब राज़स्तान के दर्जनों सीमावरती गाओं को मिलना तैय है मैं ऐसे ही विश्वों पर अपसे कुछ मिनिट बार और विस्तार से जड़ा खुले मैदान में बात करने का और मज़ा होता है यहां कुछ बंदनों पर बंदे रहना पड़ता है तो काफी बातें वहाँ करूंगा राजस्तान के विकास के हमारे संकल्पकों को तेजी से सिद्धी मिले इसी कामना के साथ मेवाड वास्यों को नए प्रोजेश के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद